नमस्कार दोस्तों परमजी सिंग केलियापस अरवेदा से आज आपके सामने एक बार फिर और आज मैं हूँ गामडी गाहों के अंदर इस्टिप है सोनी पक्त अर्याणा से जो है समय में लाइब शुट कर रहा हूं और में सब किसान है क्या ना में जी अपका परुवें जी मौइल नमर बोलना प्रववव जोड़ बोलना है 597-7212 चीक तो यह जो है आपकी एक खेट में केलियापस को परुफ। यूज हूँ है अर्ट मैं नहीं उज हूँ है तो लिए नहीं जो है तो हमने ढ़्याप किसमें जुह अब तो अगर आप थोड़ा नजडीक लियाए पस् Hamade कि यह रूट कभाग देखाओं कि यह कंदो आगर को सब्सक्तिक कर दोतुए बलां से बिजुए आगए तो आ हनुमिट की आप देखो고 समय कितनी है रूर यहनग और धाल यहाज आपकी तो मेरा कहने का मकसद दोस्तों है कि जब हमारी सोयल ही जितनी हार्ड होगी तो उसमें रूट की डूइलमेंट ही नहीं हो पाएगी और जो सोयल हमारी सोफ्ट होगी तो उसमें रूट की डूइलमेंट आप देख सकते हैं यह प्रैक्टिकल आपके सामने लाइव एक्जमपल है रूट की जो डूइलमेंट है वो देखो आप कितनी हैं तो जब इसकी जड़ ज्यादा गहरी होगी जड़ ज्यादा मझबूत हो यही है हम अपनी सोयल की जो है उसको हम इंप्रूव कर दें जब सोयल की है तो प्लांट की है अब हमारे फार्मावस आज की डेट में जो फेस कर रहे हैं उन चैलंज से हम बाहर निकल सकते हैं अभी मैं आपको जल्दी ही एक फील्ड पर लेके जाएंगा लाडवे करनाड इस्टिक की वो फिल्ड है हमारी 1509 वरैटी है और वो पेड़ी हमारी धान जो है वो लग बग तेयारी पे है कटने की क्रीब 10 दिन सुमें रह गया है पकड़े में और अब तक जो है उसमें कोई भी पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड उसमें कोई भी में आपको उस फिल्ड पर भी लेकर चलूंगा इसी के साथ शुक्रिया दन्यवाद